हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ oreo pudding की रेसिपी। बहुत डिलीशियस होती है, स्पेशली बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है और झटपट बन भी जाती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ हमने ब्लेंडिंग जार ले लिया है जिसमें हम oreo बिस्किट्स इस तरीके से तोड़ कर डाल रहे हैं। यहाँ मैंने टोटल आठ बिस्किट्स लिए हैं। अब इन बिस्किट्स को हम लोग पीस कर इनका पाउडर बना लेंगे। बिस्किट्स पीस कर हमने तैयार कर लिए हैं। मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ, एकदम फाइन पाउडर हमें इसका बनाना है। इसके बाद अब इन्हीं बिस्किट्स में हम मिला रहे हैं मेल्टेड बटर, यानी पिघला हुआ बटर, दो चम्मच के आसपास है ये। दोबारा से हम इसे एक बार और चर्न कर लेंगे। एक बार और ब्लेंड करने के बाद मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसका जो टेक्सचर होगा बिस्किट्स का, वो एकदम गीली रेत जैसा जो इसका टेक्सचर है वो हो जाएगा। एक बार आप देख लीजिए, देखिए इस तरीके से ये एकदम थोड़ा स्टिकी सा हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इस बिस्किट को हम लोग साइड में रख देते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरी लेयर तैयार करते हैं। पैन में मैंने एक कप दूध ले लिया है और इसमें मैं दो चम्मच कॉर्नफ्लावर के मिला रही हूँ। गैस ऑन नहीं किया है, दूध ठंडा है। और दो ही चम्मच हम लोग शक्कर के मिला लेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गैस ऑन नहीं है, ठंडे दूध में ही हमें सबसे पहले कॉर्नफ्लावर को दूध के साथ अच्छे से मिक्स करना है। जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, गैस को ऑन करेंगे और फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। तब तक चलाना है जब तक दूध जो है वो एकदम गाढ़ा नहीं हो जाता, और इसमें तीन चार मिनट का ही टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और आप देख सकते हैं दूध गाढ़ा हो चुका है। जब दूध गाढ़ा हो जाएगा हम इसे साइड में रख देंगे और ठंडा होने देंगे। दूध जैसे ही ठंडा हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे oreo बिस्किट्स। छोटे-छोटे हम इसके टुकड़े कर देंगे और वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। बढ़िया सा क्रंच आ जाता है बिस्किट्स का इस लेयर में और बहुत ही अच्छा भी लगता है। टोटल चार पांच बिस्किट्स मैंने लिए हैं जिनको मैंने इस तरीके से तोड़कर डाल दिया है और मिक्स कर दिया है। तो तैयारी हमारी पूरी है, तो चलिए फिर लेयरिंग करते हैं। यहाँ पर मैंने शॉर्ट ग्लासेस ले लिए हैं, आप किसी में भी इसको बना सकते हैं, कोई जार ले सकते हैं, कोई भी ग्लासेस ले सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे oreo बिस्किट की लेयर जो हमने पीस कर रखी थी और अच्छे से हम इसे प्रेस करके एकदम बढ़िया सी इसकी लेयर तैयार कर देंगे। किसी भी चीज़ से आप इसे प्रेस कीजिए और एक बढ़िया सी लेयर बना दीजिए। उसके बाद जो हमारा दूध हमने गाढ़ा किया था और उसमें मिक्स किए थे oreo बिस्किट्स, वो मिक्सचर हम इसके ऊपर डाल देंगे। ये हमारी सेकेंड लेयर हो जाएगी। दूसरे जार में भी इसी तरीके से हम दूसरी लेयर को एकदम बढ़िया से जमा देंगे। और अब हम इसके ऊपर डाल रहे हैं चॉकलेट सॉस। आप चॉकलेट सॉस की जगह चॉकलेट गनाश का यूज़ भी कर सकते हैं। दोनों जार के में जो हमारा टॉप का लेयर होगा वो चॉकलेट का ही रहेगा। अब हमने एक बिस्किट ले लिया है, उसे ऐसे हाफ कर दिया है और ऐसे ऊपर हम इसे गार्निश कर देंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारा oreo pudding. इसे फ्रिज में रखिए, एकदम दो तीन घंटे ठंडा होने दीजिए और उसके बाद ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में इसे शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।